डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका DP Sir English Classes में। आज मैं आप लोगों को UP Board Class 11th की सेकंड पोएम The Scholar को एक्सप्लेन करूंगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट पोएम है ये The Scholar, जिसको कंपोज किया है रॉबर्ट साउदे। तो थोड़ा सा आप रॉबर्ट साउदे के बारे में जान लीजिए, क्योंकि रॉबर्ट साउदे बहुत ही लीडिंग पोएट थे रोमांटिक एज के। इनकी comparing William Wordsworth, S T Coleridge, Samuel Taylor Coleridge के साथ किया जाता है। और ये 1774 ब्रिस्टल इंग्लैंड में पैदा हुए थे और 1843 को ये इनका देहांत हो गया था। तो इनको इंग्लैंड का पोएट लॉरेट भी बनाया गया था 1813 में। तो ये बहुत ही बहुत प्रकार के पोएम्स को कंपोज किए और चूँकि ये शुरू से ही एक अच्छे स्कॉलर बनना चाहते थे, ये बिगिनिंग से ही अच्छे स्कॉलर बनना चाहते थे। अब थोड़ा सा आप समझ लीजिए कि स्कॉलर जो टाइटल है पोएम का टाइटल The Scholar, इसका मतलब क्या होता है। स्कॉलर का मतलब हुआ विद्वान या विद्यार्थी, दोनों अर्थ लिया जाता है इसका, विद्वान भी और विद्यार्थी भी। तो रॉबर्ट साउदे जो थे ये भूतपूर्व विद्वानों की किताबों को खूब पढ़े और इनकी भी दिली इच्छा थी कि यह भी उन्हीं की भांति एक महान विद्वान बने। जिस प्रकार उनके मृत्यु के पश्चात पूरी दुनिया, पूरा देश उनको याद कर रहा है, उसी प्रकार इनकी मृत्यु के पश्चात भी लोग इनकी किताबों को पढ़ें, इनकी कविताओं को पढ़ें, इनकी रचनाओं को पढ़ें, ताकि इनका नाम भी अमर हो जाए, इनको भी उतनी ही प्रसिद्धि, इनको भी उतनी ही ख्याति मिले जितनी कि भूतकाल के विद्वानों को प्रसिद्धि मिली, भूतकाल के विद्वानों को ख्याति मिली। जिस प्रकार उन्होंने किताबों को लिखा, लिख करके मर गए और लोग उनकी किताबों को पढ़े, इस प्रकार उनके नाम अमर हो गए।
और उनकी प्रसिद्धि अब पर भी जिंदा है। उसी प्रकार रॉबर्ट साउदे कवि की भी यही इच्छा है कि वह भी जब मरे तो उसके द्वारा लिखी हुई कविताओं को, उसके द्वारा लिखी हुई रचनाओं को, कंपोजिशंस को लोग पढ़ें ताकि उसका भी नाम अमर हो जाए और मिट्टी या धूल में उसका नाम न मिले। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं पोएम की तरफ। तो हमारा जो पोएम है यहाँ से स्टार्ट होता है। पहले स्टेंजा को देखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेंजा है। लाइन है पहली, my days among the dead are past. Here the poet has a small library in his house and the poet is sitting in his own in his own library. In the middle of the library he is surrounded by a number of books. These books are written and composed by those scholars of the past who are dead now. तो कवि के पास एक छोटी सी पुस्तकालय है उसके घर में, और कवि अपने उस छोटे से पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी के बीच में बैठा हुआ है और वह ढेर सारी किताबों से घिरा हुआ है। ये वो किताबें हैं जो भूतकाल के पास्ट के विद्वानों ने लिखी हुई हैं। और चूँकि वो विद्वान तो अब रहे नहीं, वो विद्वान मर चुके हैं, तो कवि उनकी किताबों को कंटिन्यू निरंतर पढ़ रहा है और वह चाह रहा है कि वह उनकी किताबों से खूब ढेर सारी प्रेरणाएँ ले, ज्ञान ले, ताकि वह भी एक महान विद्वान बन सके। तो कवि कह रहा है कि my days among the dead, my days का मतलब हुआ मेरे दिन, एमंग का मतलब बीच में, the dead, यहाँ पे the dead का मतलब हुआ भूतकाल के मरे हुए विद्वान, इसलिए डी को कैपिटल रखा है। आर पास्ट अर्थात कि मेरे जीवन के अधिकांश दिन उन भूतकाल के विद्वानों को, विद्वानों की किताबों को पढ़ने में गुजर गए जो अब जीवित नहीं है, जो अब जिंदा नहीं है, पास्ट माने गुजर गए। तो here the poet says that the maximum days of his life have passed in reading the books of those past scholars who are now no more, who are dead now, जो अब गुजर गए हैं। तो कवि कह रहा है कि मेरे अधिकांश दिन, मेरे जीवन के जो दिन थे वो उन्हीं विद्वानों, उन्हीं भूतकाल के विद्वानों की किताबों को पढ़ने में गुजर गए जो अब जीवित नहीं है। तो the dead का मतलब हुआ भूतकाल के मरे हुए विद्वान, पास्ट का मतलब गुजर गए हैं, माई डेज का मतलब लेखक के जीवन के दिन, एमंग का मतलब के बीच में।
तो आशा है कि आपको पहली लाइन समझ में आई होगी। <clears throat> दूसरी दूसरी लाइन देखिए, second line, around me I behold. कवि कह रहा है, बिहोल्ड माने होता है देखना, अराउंड माने चारों तरफ, आई माने मैं, यानी कि मैं अपने चारों तरफ जिधर भी देखता हूँ। कभी अपने लाइब्रेरी में बैठा हुआ है और कभी अपने चारों तरफ जिधर भी देखता है, जिधर भी उसकी आंखें जाती हैं। नेक्स्ट है, wherever these casual eyes are cast. Wherever का मतलब हुआ चाहे जिधर, दीज कॉजुअल का मतलब अकस्मात, अचानक। कॉजुअल का मतलब क्या हुआ? अचानक या अकस्मात। कास्ट माने होता है पड़ती हैं, कास्ट का मतलब यहाँ पे हुआ पड़ती हैं। आइस माने आंखें, यानी कि मेरी आंखें अचानक जिधर भी पड़ती हैं, मेरे आंखों का दृष्टिपात इस पुस्तकालय के किसी भी भाग पर पड़ता है, the mighty minds of old, तो मेरी आंखें उन्हीं भूतकाल के विद्वानों के किताबों पर ही पड़ती हैं। अब यहाँ पर माइटी माइंड्स का मतलब हुआ वही भूतकाल के विद्वान। माइटी का मतलब शक्तिशाली, माइंड्स का मतलब मस्तिष्क, ओल्ड का मतलब हुआ पास्ट, पुराने। तो माइटी माइंड्स ऑफ ओल्ड यहाँ पर उन्हीं भूतकाल के विद्वानों को ही कहा गया है, अर्थात कि वे भूतकाल के शक्तिशाली मस्तिष्क यानी कि विद्वान। माइटी का मतलब शक्तिशाली, माइंड्स का मतलब मस्तिष्क और ओल्ड का मतलब भूतकाल के। तो कवि कहने का मतलब कि जिधर कहीं भी अचानक इन मेरी आंखों का दृष्टिपात होता है, यानी कि जिधर कहीं भी इस पुस्तकालय में मेरी आंखों का अचानक दृष्टिपात होता है, मेरी आंखें अचानक जिधर पड़ती हैं, मुझे उधर ही भूतकाल के विद्वानों की किताबें ही दिखती हैं। माइटी माइंड्स ऑफ ओल्ड का मतलब भूतकाल के विद्वान। तो चूंकि भूतकाल के विद्वान जिंदा तो है नहीं, तो उनकी लिखी हुई रचनाएं किताबों के रूप में कवि के चारों तरफ रखी हुई हैं, तो उन्हीं की किताबों पर कवि की निगाहें पड़ती हैं। तो कह रहा है कि जिधर कहीं भी मैं देखता हूँ तो उन भूतकाल के विद्वानों की किताबों पर ही मेरे आँखों का दृष्टिपात होता है। फिर नेक्स्ट लाइन है, my never failing friends are they. Never का मतलब कभी नहीं, फेलिंग का मतलब हुआ असफल, फ्रेंड्स का मतलब मित्र। तो मेरे कभी न असफल होने वाले वो मित्र हैं। दे का मतलब वे विद्वान, और वे विद्वान का तात्पर्य यहाँ पर किताबों से लिया गया है। तो कवि का मत, कहने का मतलब ये है कि वो भूतकाल के विद्वान कवि के घनिष्ठ मित्र हैं। कभी न असफल होने वाले मित्र का मतलब यहाँ पर घनिष्ठ मित्र से लिया गया है, फास्ट फ्रेंड से लिया गया है। तो कवि कह रहा है कि my never failing friends are they, कि वे हमारे कभी न खत्म होने वाले मित्र हैं, कभी न असफल होने वाले मित्र हैं, यानी कि वे हमारे सबसे घनिष्ठ मित्र हैं। कौन? वो भूतकाल के विद्वान, जो अब तो नहीं हैं, सिर्फ उनकी किताबें ही हैं जो कवि अपने पुस्तकालय में सजो कर रखा हुआ है। उन्हीं की किताबों को निरंतर पढ़ता है और उनसे वह ज्ञान प्राप्त करता है। फिर with whom I converse day by day, जिनसे मैं दिन प्रतिदिन बातचीत किया करता हूँ। कन्वर्स का मतलब होता है बातचीत। अब यहाँ पे कन्वर्स का तात्पर्य यह हुआ कि कवि हर दिन उनकी किताबों को पढ़ता है, तो उनकी किताबों को पढ़ने से उसको ऐसा लगता है कि मानो वह उनकी किताबों को नहीं बल्कि उनसे बातचीत कर रहा हो। उनकी किताबों को नहीं पढ़ रहा है बल्कि वह इतना खो जाता है उनकी किताबों को पढ़ने में कि उसको ऐसा प्रतीत होता है कि मानो वह उनकी किताबों को पढ़ नहीं रहा है बल्कि उन विद्वानों से साक्षात बातचीत कर रहा है। तो with whom I converse day by day, जिस जिनसे मैं दिन प्रतिदिन बातचीत किया करता हूँ। Means the poet is engrossed in so much way that he thinks that he is not reading their books but he is talking to them. तो एक बार पंक्तियों को फिर से रिपीट कर देता हूँ कि my days among the dead are past, कि मेरे जीवन का अधिकांश समय उन भूतकाल के विद्वानों की किताबों को पढ़ने में गुजर गया जो अब जीवित नहीं हैं। अराउंड मी आई बिहोल्ड, मैं चाहे जिधर भी देखता हूँ, अर्थात कि जिधर भी मैं देखता हूँ इस पुस्तकालय में, wherever these casual eyes are cast, मेरे निगाहों का दृष्टिपात अचानक जिधर भी पड़ता है, the mighty minds of old, मैं सिर्फ और सिर्फ भूतकाल के विद्वानों की किताबों को ही देखता हूँ। My never failing friends are they, वे हमारे सबसे घनिष्ठ मित्र हैं। With whom I converse day by day, जिनसे मैं दिन प्रतिदिन बातचीत किया करता हूँ, अर्थात कि मैं उनकी किताबों को पढ़ने में इतना तल्लीन हो जाता हूँ कि मुझे लगता है कि मैं उनकी किताबों को पढ़ नहीं रहा हूँ बल्कि उन विद्वानों से सीधे बातचीत कर रहा हूँ। तो अब हम यहाँ पर आपको अगले स्टेंजा के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। अगला स्टेंजा आपका है, With them I take delight in weal, अर्थात कवि कहता है कि मैं उनके खुशी में आनंदित हो जाता हूँ and seek relief in woe, और उनके दुख में सांत्वना की तलाश करता हूँ। वील का मतलब हुआ खुशी, डिलाइट का मतलब हुआ आनंद, टेक का मतलब हुआ लेता हूँ, विथ देम का मतलब उन विद्वानों के साथ। आई यहाँ पर कवि के लिए प्रयोग किया गया है। तो कवि कह रहा है कि विथ देम यानी कि उन विद्वानों के साथ, अर्थात कि जब उनकी किताबों को कवि पढ़ता है तो उनके साथ होता है, उन विद्वानों के साथ होता है। तो with them I take delight in weal, कि उन विद्वानों के साथ अर्थात उनके साथ मैं उनके खुशी में आनंदित हो जाता हूँ, जहाँ कहीं भी वे खुश होते हैं, प्रसन्न होते हैं, तो कवि भी आनंदित होता है, आनंद प्राप्त करता है। And seek relief in woe, वो का मतलब हुआ दुख, वो का तात्पर्य यहाँ पर दुख हुआ, रिलीफ का मतलब हुआ सांत्वना, सीक का मतलब हुआ तलाश करना। तो यहाँ पे कवि के कहने का मतलब है and seek relief in woe, और दुख में सांत्वना की तलाश करता हूँ। फिर है and while I understand and feel, और जब मैं यह समझता हूँ और महसूस करता हूँ, अंडरस्टैंड का मतलब समझना, फील का मतलब महसूस करना, तो और जब मैं यह समझता हूँ और महसूस करता हूँ how much to them I owe, कि मैं उनका कितना ऋणी हूँ। ओ का मतलब हुआ यहाँ पे ऋणी, how much का मतलब हुआ कितना, देम का मतलब हुआ उनका, यानी कि उन विद्वानों का, क्योंकि कवि यहाँ पर उन विद्वानों के ज्ञान को किताबों के माध्यम से अर्जित कर रहा है, तो वह कितना ऋणी हो गया है उन विद्वानों का। यह बात जब कवि समझता है और महसूस करता है किताबों को पढ़ते समय कि वह उन विद्वानों का कितना ऋणी हो गया है, कितना ज्ञान उनकी किताबों से, अ, पोएट यहाँ पर गेन किया है, तो गेन तो उसने कर लिया, तो कितना वह ऋणी हो गया उन विद्वानों का, जब इस बात को कवि महसूस करता है, समझता है, फील करता है इस चीज़ को, तो आगे लिखा हुआ है कि my cheeks have often been bedewed with tears of thoughtful gratitude. कवि कहने का मतलब कि विचार पूर्वक कृतज्ञता के आंसुओं से मेरे गाल अक्सर ही गीले हो जाते हैं। यानी कि कवि बहुत ही ऊंची बात लिख दिया यहाँ पे कि थॉटफुल का मतलब विचारपूर्वक, ग्रेटिट्यूड का मतलब यहाँ पर कृतज्ञता हुआ, कृतज्ञ, टीयर्स मीन्स आंसू, चीक्स मीन्स गाल, ऑफन का मतलब अक्सर, बीन का मतलब होना और बिड्यूड का मतलब हुआ गीला हो जाना।
बेड्यूड का मतलब यहाँ पर गीला हो जाना, अर्थात कि कवि कहता है कि और जब मैं यह समझता हूँ और महसूस करता हूँ कि मैं उनका कितना ऋणी हूँ, तो विचार युक्त कृतज्ञता के आंसुओं से मेरे गाल अक्सर ही गीले हो जाते हैं। यानी कि कवि का जो गाल है वो गीला हो जाता है। किससे गीला हो जाता है? कृतज्ञता के आंसुओं से। यहाँ पर मेटाफर फिगर ऑफ स्पीच का पोएट ने यूज़ किया है। थॉटफुल ग्रेटिट्यूड, विचारपूर्वक कृतज्ञता के आंसुओं से कवि के जो गाल हैं वो अक्सर ही गीले हो जाते हैं, भीग जाते हैं। तो लाइन को फिर सुनिए कि मैं उनके खुशी में आनंदित हो जाता हूँ और उनके दुख में सांत्वना की तलाश करता हूँ, और जब मैं यह महसूस करता हूँ और समझता हूँ कि मैं उनका कितना ऋणी हूँ, तो विचारयुक्त, विचारयुक्त ग्रेटिट्यूड का मतलब यहाँ पर हुआ आपका कि कृतज्ञता के आंसुओं से मेरे गाल अक्सर ही गीले हो जाते हैं। थॉटफुल का मतलब विचारयुक्त और ग्रेटिट्यूड का अर्थ हुआ कृतज्ञता, और टीयर्स का मतलब आँसू, और चीक्स का मतलब गाल, और बेड्यूड का मतलब गीला हो जाना। तो विचार युक्त कृतज्ञता के आंसुओं से मेरे गाल अक्सर ही गीले हो जाते हैं। अब अगला स्टेंजा है, my thoughts are with the dead. कवि कह रहा है कि मेरी विचारधाराएँ उन मरे हुए विद्वानों की विचारधाराओं के साथ जुड़ चुकी हैं। कि कवि की जितनी भी थॉट, जितने भी थॉट्स हैं, विचार हैं, वह किनके विचारों के साथ जुड़ी हैं या कितने, किनके विचारों के साथ एसोसिएट हैं? The dead, यानी कि उन भूतकाल के मरे हुए विद्वानों के साथ। फिर कहता है with them I live in long past years. कवि को ऐसा लगता है कि वह उनकी किताबों को पढ़ते पढ़ते इतना तल्लीन हो गया है कि उसको ऐसा महसूस होता है कि वह भूतपूर्व वर्षों में उन विद्वानों के साथ रह रहा है, उनके साथ समय बिता रहा है, उनकी सभ्यता, संस्कृति, संस्कार, उस समय के वातावरण के साथ वह उनके साथ जी रहा है, रह रहा है। अर्थात कि उनकी किताबों को पढ़ने में वह इतना तल्लीन हो जाता है कि उसको ऐसा लगता है कि वह भूतपूर्व पिछले कई वर्षों में जब वो विद्वान जीवित थे तो उनके साथ वह रह रहा है।
तो with them I live in long past years, कि मैं उनके साथ पिछले भूतपूर्व वर्षों में रह रहा हूँ। दियर वर्चूज लव, नेक्स्ट है their virtues love their faults condemn, अर्थात कि उनके गुणों से प्रेम करता हूँ और उनके अवगुणों से घृणा करता हूँ। जहाँ कहीं भी कभी उनके गुणों को देखता है तो उनके गुणों से प्रेम भी करता है, और जहाँ कहीं भी वह उनके त्रुटियों को, कमियों को देखता है तो उनकी आलोचना भी करता है। कंडेम्ड का मतलब आलोचना करना। तो उनके गुणों से प्रेम करता हूँ, उनके त्रुटियों की आलोचना करता हूँ। कंडेम का मतलब आलोचना या घृणा, फॉल्ट्स मीन्स त्रुटियाँ, वर्चूज का मतलब गुण और लव का मतलब प्रेम। नेक्स्ट है partake their hopes and fears, उनकी आशाओं और भयों में हिस्सा बटाता हूँ। पार्टेक का सेंस यहाँ पर हुआ हिस्सा बटाना, तो उनके आशाओं में और उनके भयों में मैं हिस्सा बटाता हूँ। जहाँ कहीं भी वे आशान्वित हुए तो कभी कभी भी पार्टेक होता है, जहाँ वे भयभीत हुए उसमें भी कभी पार्टेक होता है, हिस्सा बटाता है। And from their lesson seek and find instruction with an humble mind. कभी कहने का मतलब एंड फ्रॉम दियर लेसन, और उनके शिक्षायुक्त पाठों से सीख खोजता है, एंड फाइंड और प्राप्त करता है, इंस्ट्रक्शन ज्ञान युक्त बातें, ज्ञान युक्त चीज़ें, अर्थात कि ज्ञान। इंस्ट्रक्शन का मतलब यहाँ पे वैसे तो निर्देश होता है, लेकिन इंस्ट्रक्शन का सेंस यहाँ पर ज्ञान से लिया गया है। जो ज्ञान युक्त ज्ञान भरी बातें वे कभी अपने किताबों में लिख करके मर चुके हैं, उन ज्ञान भरी बातों को वह किताबों को पढ़ करके खोजता है, शिक्षा पाठों से उस ज्ञान को खोजता है, प्राप्त करता है और अपने मस्तिष्क में एक विनम्र मस्तिष्क के साथ उसको धारण करता है। फिर लिखा है कि with an humble mind, humble mind का मतलब यहाँ हुआ कि एक विनम्र मस्तिष्क के साथ, क्योंकि ज्ञान को हम विनम्रता से ही ग्रहण कर सकते हैं। क्रोध से, अहंकार से, घृणा से हम ज्ञान को गेन नहीं कर सकते हैं। जब हमारा मस्तिष्क, हमारे विचार, हमारी प्रवृत्तियाँ विनम्र होंगी तभी हम ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि पानी से पतला ज्ञान होता है और इतने पतले चीज़ को गेन करने के लिए हमें उतना ही विनम्र बनना पड़ेगा, क्योंकि विद्या विनय को ही प्रदान करती है।
तो यहाँ पर कवि के कहने का मतलब कि एंड फ्रॉम दियर लेसन्स, अर्थात कि और उनके शिक्षायुक्त पाठों से सीख का मतलब मैं खोजता हूँ, एंड फाइंड और प्राप्त करता हूँ क्या, इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन मतलब वो निर्देश का मतलब यहाँ पर ज्ञान से लिया गया, उस ज्ञान को मैं खोजता हूँ, प्राप्त करता हूँ, कहाँ से, उनके शिक्षायुक्त पाठों से प्राप्त करता हूँ। With, with an humble mind, अर्थात कि एक विनम्र मस्तिष्क के साथ, यानी कि मैं विनम्र होकर के एक विनम्र मस्तिष्क के साथ मैं उनके शिक्षायुक्त पाठों से ज्ञान को मैं खोजता हूँ और प्राप्त करता हूँ और फिर अपने मस्तिष्क में उस ज्ञान को धारण करता हूँ। तो इस स्टेंजा में my thoughts are with the dead, मेरी विचारधाराएँ उन मरे हुए विचार, अ, मरे हुए विद्वानों की विचारधाराओं के साथ जुड़ चुकी हैं। With them I live in long past years, और मैं उनके साथ पिछले भूतपूर्व वर्षों में रह रहा हूँ। दियर वर्चूज लव, उनके गुणों से मैं प्रेम करता हूँ। दियर फॉल्ट्स कंडेम्न, और उनके अवगुणों की आलोचना करता हूँ। Partake their hopes and fears, उनकी आशाओं और भयों में हिस्सा बटाता हूँ। फिर and from their lesson seek and find instruction with an humble mind, यहाँ पे कवि कहने का मतलब कि और उनके शिक्षायुक्त पाठों से ज्ञान को मैं तलाश करता हूँ, प्राप्त करता हूँ एक विनम्र मस्तिष्क के साथ, और उस ज्ञान को मैं अपने मस्तिष्क में धारण करता हूँ। फिर है लास्ट स्टेंजा है, my hopes are with the dead. कवि कहने का मतलब कि मेरी आशाएँ उन भूतकाल के मरे हुए विद्वानों के साथ जुड़ चुकी हैं। Here the poet says that he has associated his hopes with the hopes of the past dead scholars. तो मेरी आशाएँ उन भूतकाल के मरे हुए विद्वानों की आशाओं के साथ जुड़ चुकी हैं, यानी कि कवि अपनी आशाओं को भी उनको सुपुर्द कर दिया है, उनकी आशाओं के साथ जोड़ चुका है अपनी आशाओं को। एनन, एनन का मतलब शीघ्र ही, सून। एनन का मतलब हुआ यहाँ पर शीघ्र, सून। तो शीघ्र ही my place with them will be, शीघ्र ही मेरा स्थान भी उन्हीं के साथ हो जाएगा, यानी कि शीघ्र ही कवि भी मर जाएगा। My place का मतलब हुआ कवि का स्थान। विथ देम, देम यहाँ पर उन भूतकाल के मरे हुए विद्वानों के लिए कहा गया है। Will be का मतलब हो जाएगा। तो कवि कहने का मतलब है कि शीघ्र ही मेरा स्थान भी उन मरे हुए विद्वानों के स्थान के साथ जुड़ जाएगा, अर्थात कि शीघ्र ही कवि भी मर जाएगा। And I with them shall travel on through all futurity, और मैं भी उन्हीं के साथ संपूर्ण भविष्य काल में यात्रा करूँगा। अर्थात कि जिस प्रकार वो भूतकाल के विद्वान भविष्य काल के वातावरण में यात्रा कर रहे हैं, उसी प्रकार कवि भी उन्हीं के साथ मरने के पश्चात जुड़ जाएगा उनके साथ और वह भी भविष्य काल के वातावरण में यात्रा करेगा। तो आई विथ देम, आई यहाँ पर पोएट हुआ, देम का मतलब वे भूतकाल के विद्वान, शैल ट्रेवल, ट्रेवल का मतलब यात्रा करना, थ्रू ऑल फ्यूचरिटी, संपूर्ण भविष्य काल के वातावरण में। तो कवि के कहने का मतलब कि और वह भी संपूर्ण भविष्य काल के वातावरण में उन्हीं भूतकाल के विद्वानों के साथ यात्रा करेगा। Yet leaving here a name I trust, कवि कह रहा है कि फिर भी मैं विश्वास करता हूँ। आई का मतलब मैं, ट्रस्ट माने विश्वास करना, फिर भी मैं विश्वास करता हूँ कि yet leaving here a name, कि फिर भी मैं विश्वास करता हूँ कि एक नाम रह जाएगा, एक नाम छूट जाएगा, लीव का मतलब छोड़ना, एक नाम यहाँ पर रह जाएगा, इस पृथ्वी पर, इस धरा पर, इस धरातल पर एक नाम रह जाएगा। That will not perish in the dust, जो कि वह धूल में नहीं मिलेगा, और वह नाम होगा कवि का नाम, रॉबर्ट साउदे का नाम। तो यहाँ पर कवि के कहने का मतलब यह हुआ कि yet leaving here a name I trust, कि मैं विश्वास करता हूँ कि यहाँ पर एक नाम रह जाएगा। That will not perish का मतलब मिल जाना, इन the dust का मतलब धूल में, येट माने फिर भी, लिविंग माने छोड़ना, हियर माने यहाँ पर, और नेम का मतलब जानते हैं ना। तो पोइट कहने का मतलब कि कवि कह रहा है कि मैं यह विश्वास करता हूँ कि उस कवि के मरने के पश्चात एक नाम इस धरती पर रह जाएगा, इस धरातल पर एक नाम रह जाएगा। वह नाम किसका होगा? पोइट का नाम। दैट अर्थात कि वह नाम will not perish in the dust, और वह नाम धूल में नहीं मिलेगा, अर्थात कि कवि भी ढेर सारी रचनाएं करेगा, ढेर सारी कविताएं लिखेगा और वह भी एक महान विद्वान बनेगा। और कवि के मृत्यु के पश्चात दुनिया देश के लोग उसके रचनाओं को पढ़ेंगे, उसकी कविताओं को पढ़ेंगे और उसको युगों युगों तक याद रखेंगे। उसकी भी प्रसिद्धि, उसकी भी ख्याति उतनी भी, उतनी ही ज़्यादा प्रबल होगी जितनी कि उन भूतकाल के विद्वानों की जो अब जीवित नहीं है। जिस प्रकार लोग उन भूतकाल के विद्वानों की किताबों को पढ़ रहे हैं और युगों युगों तक उसको याद कर रहे हैं, उसी प्रकार कवि के द्वारा लिखी हुई रचनाओं को कवि के मृत्यु के पश्चात भी लोग पढ़ेंगे और इस प्रकार कवि को युगों युगों तक याद रखेंगे और इस प्रकार कवि का नाम धूल में नहीं मिलेगा। कुछ ऐसे ही बातों को कवि यहाँ पर बताना, बता रहा है कि मैं विश्वास करता हूँ कि एक नाम रह जाएगा जो धूल में नहीं मिलेगा और वह नाम होगा कवि का रॉबर्ट साउदे का।
तो <clears throat> बस यहीं पर यह आपकी पोएम समाप्त होती है। फिर भी यदि कोई कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ लीजिएगा। तो अब हम आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपको लिटरेचर और ग्रामर के नए नए वीडियो कंटिन्यू देते रहेंगे। Thank you.